Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। UP- ASI Candidate के लिए Most Important वीडियो होने वाली है ASI Candidate के लिए, ठीक है। UP- ASI Candidate के लिए Most Important वीडियो है। इसमें हम लोग देखने वाले हैं एक्यूरेसी, मतलब Typing से रिलेटेड वीडियो है। Typing से रिलेटेड हम लोग एक्यूरेसी देखेंगे, कितने कीवर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं इसको देखेंगे, बैक स्पेस मतलब बैक स्पेस जो है अलाउ है कि नहीं इसको देखेंगे, कितने प्रकार का होता है, सारी चीज़ें देखने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे त्रुटि कितनी मान्य होगी, कितने शब्द होंगे, शब्द कैसा दिया जाता है Typing में, और टाइमिंग क्या होती है, सारी चीज़ें देखने वाले ए टू जेड। कहने का मतलब Typing से जो रिलेटेड आपकी इन्फॉर्मेशन है सारी जानकारी इसमें मिल जाएगी वीडियो में, पूरा का पूरा क्लियर कर दूंगा। और स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा की कीवर्ड दिख रहा होगा, कीपैड दिख रहा होगा, सारी चीज़ें तो सब कुछ इसमें दिखा दूंगा, एकदम फिनिश कर दूंगा। जीरो, जीरो से लेकर पूरा हाई लेवल तक जो होता है सारी चीज़ें एकदम समाप्त हो जाएगी इस वीडियो में, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। अगर उसके अलावा भी कोई डाउट रहेगा तो कमेंट कर देना, हमें नहीं लगता कोई डाउट आपके पास अब रहेगा, क्योंकि हम स्पेस वगैरह और पैराग्राफ के साथ दिखाने वाले हैं, इंग्लिश हिंदी सब कुछ दिखा दूंगा एकदम, कैसे कैसे होता है, कैसे वहाँ पे आपकी स्क्रीन पे पैसे दिया जाएगा, कहाँ पे लिखा जाता है, कहाँ पे Typing की जाता है, सब कुछ दिखाने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बिल्कुल भी लेट नहीं करते हैं। जो नए Candidate होंगे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन पता चले, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे यहाँ देखो नोटिफिकेशन ऑलरेडी से आप लोग कर रीड कर चुके होंगे, सारी जानकारी वहाँ पे कल के वीडियो में आपको दे चुका हूँ कि भैया आपका रिजल्ट बहुत जल्द आ जाएगा, अतिशीघ्र आपका रिजल्ट आने वाला है। UP UPSI से पहले आपका रिजल्ट जो है आ जाएगा और Typing के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। Typing अपना करते रहना, बहुत ही जल्द इसकी Typing होगी और बहुत ही अच्छे से आपका सिलेक्शन भी होगा। मेरिट बहुत कम जाने वाली है इसमें, ठीक। सबसे पहले आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा। सबसे पहले वहाँ पे आप लोग जाओगे, ठीक है, वहाँ पे जाते ही आपको सबसे पहले एक पैराग्राफ दिया जाएगा, एक पैराग्राफ, और भी आपको कल बता चुके हैं वीडियो में कितने पैराग्राफ कितने शब्द का होगा। तो यहाँ पे हम हिंदी इंग्लिश दोनों शब्द लिए हैं। यहाँ पे देखिए हिंदी इंग्लिश देख लीजिए, जो इंग्लिश में करेंगे Candidate ऊपर देख लेना और जो हिंदी में करेंगे नीचे देख लेना, ठीक है। आपको ऐसे वहाँ पे एक पैसेज मिलेगा। यहाँ पे देखो इंग्लिश में ऐसे एक पैसेज मिलेगा जो इंग्लिश में Candidate करने वाले होंगे, जैसे होता है तीस तीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश वाले होंगे और पच्चीस शब्द पर मिनट जो होंगे हिंदी वाले होंगे। और दस मिनट में आपको पाँच सौ शब्द लिखना होगा इंग्लिश में और दस मिनट में चार सौ शब्द लिखना होगा हिंदी में। यहाँ पे देखो ऑफिशियल दिया हुआ था, यहाँ पे देखो हिंदी टंकण के लिए चार सौ शब्द और अंग्रेजी टंकण के लिए पाँच सौ शब्द। टाइमिंग वहाँ पे आपको पंद्रह मिनट दिया जाएगा, ठीक भैया, पंद्रह मिनट दिया जाएगा। स्पीड देख लो, गति क्या होनी चाहिए ये भी दिया है। और पचासी परसेंट आपका एक्यूरेसी सही होना चाहिए। हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जैसे मान लीजिए सबसे पहले हिंदी की बात करते हैं, हिंदी वाले Candidate देख लें। यहाँ पे देखो आपको एक पैसेज दिया जाएगा, कंप्यूटर ऐसे रहेगा, ठीक है, कंप्यूटर आपके सामने ऐसे रहेगा, लैपटॉप जैसे मान लीजिए कंप्यूटर आपके सामने ऐसे रहेगा, ठीक। ये स्क्रीन है आपकी कंप्यूटर की, राइट, एक स्क्रीन रहेगी। और जो आपको ये वर्ड दिख रहा है, यहाँ पे शब्द दिख रहा है, चांदनी कुदरत का एक हसीन तोहफा है, तो ऐसे एक शब्द दिया रहेगा, ऐसे यहाँ पे देखो मतलब आधा रहेगा स्क्रीन में, ठीक है। ये जो शब्द आपको दिख रहा है, ये जो लिखा हुआ है चांदनी कुदरत का एक हसीन तोहफा है, वहाँ पे यहाँ पे लिखा रहेगा पूरा, इस वर्ड में पूरा ऐसे भरा रहेगा, ठीक भैया, यहाँ पे भरा रहेगा। और यहाँ पे साइड में आपका सारी इन्फॉर्मेशन रहेगी, पंद्रह मिनट आपका टाइमिंग चलेगा, एक्यूरेसी क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पे सब कुछ लिखा रहेगा, रिमेनिंग टाइमिंग कितना है बचा है, और यहीं से आपकी Typing जो है स्टार्ट हो जाएगी। ये एक खाली रहेगा पूरा, यहाँ छोटा करते हैं थोड़ा से। यहाँ देखिए ये जो शब्द है, यहाँ पे देखो पूरा शब्द लिखा हुआ है, ठीक भैया, ये शब्द हो गया कंप्यूटर का, यहाँ पे देखो, और ये नीचे जो है पूरा स्पेस रहेगा, ठीक है। और यहाँ पे एक्स्ट्रा और रहेगा आपका, जिसमें आपका रिमेनिंग टाइमिंग बताएगा, पंद्रह मिनट सेट हो जाएगा इसमें, ठीक है। अगर पूरा शब्द टाइप करना है तो आधी स्क्रीन पे आपका जो कंप्यूटर है ऐसे रहेगा, और यहाँ पे पूरा खाली रहेगा, यहाँ पे आपको Typing लिखना होगा। यहाँ पे आप लोग टाइप करोगे, जो शब्द यहाँ पे छपा हुआ है सेम उसी को यहाँ पे उतारना है, कॉपी करना है डिक्टो, और कुछ भी शब्द नहीं लिखना है, यही पूरा पूरा फोटो कॉपी उतार देना वहाँ पे जल्दी जल्दी। और यहाँ पे आपका टाइमिंग चलता रहेगा, दिखाता रहेगा कितना टाइमिंग आपका बचा हुआ है। और बैक शब्द का यानी बैक स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हो नहीं, बिल्कुल अलाउ है, बैक स्पेस का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं, लेकिन कैसे करोगे उसको भी आप लोग देख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखो, और इंग्लिश वाले शब्द के लिए यही सेम अलाउ है। यहाँ पे देखो पैराग्राफ आपको दिया रहेगा, वहाँ पे कंप्यूटर पे जाओगे तो ऐसे सेम बना रहेगा, वहाँ पर भी स्क्रीन हाफ रहेगी, यहाँ पे पूरा शब्द लिखा रहेगा, वही आपको कॉपी करना है यहाँ पे, ठीक है, समझ गए होंगे। टाइम वगैरह आपका भी चलेगा, इंग्लिश में ऐसे एग्जाम्पल में दे देगा।
यहाँ देखो ऐसे इंग्लिश में एक शब्द यानी दे देगा ऐसे पूरा, ठीक है। एग्जांपल मान लीजिए पाँच सौ वर्ड है ऐसे, ऐसे दे देगा तो आपको लिखना रहेगा कितने में, पंद्रह मिनट के अंदर। Writing an essay is a complicated process, a writer can not simply start typing on keyboard and expect. सारी चीजें ऐसे दिया रहेगा, जल्दी जल्दी आपको लिखना होगा एकदम एक्यूरेसी के साथ, यानी एक्यूरेसी भी आपकी रहनी चाहिए, मतलब स्पीड भी आपकी रहनी चाहिए और सही शब्द रहना चाहिए, और पंद्रह परसेंट से ज़्यादा गलत नहीं होना चाहिए, पचासी परसेंट आपका सही होना चाहिए। बैक स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हैं, अलाउ है।
एक्यूरेसी आपको रखनी होगी, जितना वर्ड पर मिनट दिया है उसको सारी चीज़ें एक्यूरेसी रहोगे तो आप लोग आराम से निकाल लोगे बहुत ही आसानी से। बाकी आपको एग्जांपल और अच्छे से समझाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ देखो, यहाँ पे देखो फोटो कैप्चर की ताकि अच्छे से आप लोग समझ जाओ। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो टाइमिंग आपका स्टार्ट हो जाएगा, एक्यूरेसी क्या है सारी चीज़ें आपको वहाँ पे दिखेगी, लेकिन ये सब जो डिलीटेड है यहाँ पे नहीं दिखेगा वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे सब खाली रहेगा, वहाँ पे सिर्फ आपको यही सब दिखेगा ए, ठीक है, यहाँ पे ए, ये सारी चीज़ें दिखेगा और नीचे आपको टाइप करना रहेगा, ऐसे सेम रहेगा, ऐसे ऐसे बना रहेगा, ऐसे ऐसे वर्ड दिया रहेगा, यही आपको डिक्टो टाइप करना है। उसमें हाईलाइट दिखेगा, हाईलाइट कहने का मतलब जो आप सही करेंगे वो ग्रीन दिखेगा, जो आप गलत कर देंगे वो रेड हो जाएगा। बैक स्पेस का कैसे इस्तेमाल करोगे ये अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पे देखो अच्छे से दिखा रहे हैं, जूम इन करते हैं, यहाँ देखो जूम आउट करते हैं, यहाँ पे देखो अच्छे से आपको दिख रहा होगा, इसको देखिए भैया, ठीक है, ताकि भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में ना रहे, सब कुछ क्लियर कर लो। यहाँ पे देखो जनकपुर अंचल के एक गांव में एक गरीब किसान का परिवार रहता था। यहाँ देखो जनकपुर अंचल के गांव में एक गरीब किसान परिवार रहता था, यहाँ तक सही है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप लोग लिखे, यहाँ देखो जूम इन करते हैं, यहाँ पे देखो जनकपुर लिखा हुआ है ना, जनकपुर, यहाँ देखो लिखे हैं हम जनक, जनकपुर, ठीक है, जनकपुर लिख दिए, ओके, जनकपुर लिख के स्पेस दे दिए, मतलब स्पेस हम स्पेस का इस्तेमाल कर लिए, यहाँ पे आ गया आपका कर्सर, ठीक है, स्पेस का इस्तेमाल किए। उसके बाद जैसे मान लीजिए स्पेस का इस्तेमाल किए ये तो जनकपुर आपका सही लिखा है, वहाँ पे ग्रीन हो जाएगा, ठीक भैया। और जैसे मान लीजिए अंचल, जैसे मान लीजिए हम लिखते हैं अंचल, यहाँ पे अंचल लिखा हुआ है ना, यहाँ देखो अन, अंचल, अंचल लिख दिए, ये भी सही है। अभी कीपैड का इस्तेमाल नहीं किए, मैं स्पेस का इस्तेमाल नहीं, स्पेस इस्तेमाल कर दिए तो आप इसको करेक्ट नहीं कर सकते, पीछे नहीं आ सकते, ठीक है, क्योंकि आपका सही शब्द है तो आपको पता ही है कि हम इसमें तो कुछ भी नहीं करेंगे, हमारा एक्यूरेसी सही है, यहाँ पे ग्रीन हो गया है, राइट। और जैसे मान लीजिए रेड हो जाएगा आपका। अब यहाँ पे देखिए कैसे इस्तेमाल करेंगे, जनकपुर अंचल के गांव में एक गरीब, यहाँ तक एक एक तक लिखे, यहाँ तक लिख दिए एक गरीब, गरीब हम जल्दी से एस लिए, गरीब एस लिख दिए, गरीब, ठीक है भैया, गरीब ऐसे जल्दी से लिख दिए तो रेड हो जाएगा, रेड हो जाएगा। अभी आपका कर्सर जो है एकदम पास में ही है, यहीं पे है, स्पेस नहीं दिए हो अभी, तो गरीब को सुधार सकते हो। करंट यानी करंट जो बैक स्पेस रहेगा आपको लोग तुरंत इस्तेमाल कर सकते हो, इसमें कोई आपकी एरर नहीं होगा। तो गरीब आप लोग तुरंत यहाँ पे स्पेस आपका नहीं होना चाहिए, आगे आपका कर्सर नहीं बढ़ना चाहिए। अगर वहीं पे ऐसे है जैसे गरीब अभी लिखे हो, स्पेस नहीं दिए, दबे हो बटन, ठीक है, आगे आपका कर्सर नहीं भगा है, यहीं पे है, तो इसको तुरंत सुधार सकते हो, गरीब को इसको हटा के तुरंत सही लिख सकते हो, करेक्ट तुरंत गरीब कर सकते हो, ठीक है, गरीब ऐसे लिख सकते हो, जो कि कर्सर आपका यही, यही था। अगर जैसे मान लीजिए अभी गरीब ऐसे लिखते, गरीब आप लोग लिख दिए, एस गलत हो गया, गलत हो ही गया और इस्तेमाल कर लें स्पेस, यहाँ पे आपका स्पेस आ गया, तो आप इसको करेक्ट नहीं कर सकते, पीछे नहीं आ सकते, नहीं आके इसको करेक्ट करोगे तो भैया आपका एक गलत हो जाएगा, ठीक है, एक शब्द गलत हो जाएगा, आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। जनकपुर अंचल के गांव में एक गरीब रहता था, बता चुके हैं। गरीब आप लोग ऐसे इस्तेमाल किए, गरीब, गरीब आप लोग लिखिए तो सही बात है, गलत है, और प्लस आपने स्पेस का इस्तेमाल किया। और यहाँ पे देखिए आप लोग कब इस्तेमाल कर, इस्तेमाल कर सकते हो, गरीब ऐसे लिखे सही करेक्ट कर दिए, गरीब, गरीब लिख के आप लोग स्पेस दिए हो तो एकदम सही आपका शब्द है। और ठीक है, ये अगर यहाँ पे गरीब लिख के स्पेस देके अगर इसको करेक्ट पीछे आके इसको सुधारोगे फिर गरीब लिखोगे सही तो आपका गलत माना जाएगा, ठीक है। अगर करंट में ही तुरंत यहाँ पे आपका कर्सर है, यही तत्काल कर्सर है, गरीब लिखे हो, यहीं पे है कर्सर, अभी स्पेस का इस्तेमाल नहीं किए हो, तुरंत इसको करेक्ट कर सकते हो, आप लोग बिंदास करेक्ट कर सकते हो, वो आपको अलाउ है। लेकिन आप लोग तब इस्तेमाल नहीं कर सकते हो बिल्कुल भी जब आप लोग गरीब लिख के बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। गरीब लिख के अब स्पेस यहाँ पे आ गया कर्सर आपका, तब इसको आप बैक जाके वापस नहीं कर सकते हो। अगर वापस करोगे, करेक्ट करोगे तो आपका गलत माना जाएगा, बिल्कुल भी आपका सही नहीं माना जाएगा। तुरंत गरीब ऐसे लिख कर, अगर ये गरीब लिखा हो तुरंत आपका कर्सर यहाँ पे है तो इसको तुरंत सुधार सकते हो, अलाउ है, आपका चला जाएगा, ठीक है, करेक्ट माना जाएगा। आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। सेम स्क्रीन पे आपके वहाँ पे एक ऐसे पैसे दिया रहेगा, नीचे आपकी स्क्रीन जो है यहाँ पे एम्प्टी रहेगी, खाली रहेगी। यही शब्द आपको जो यहाँ पे लिखा हुआ है यही शब्द आपको एकदम छाप देना है। यहीं पे इंग्लिश रहेगा सेम, यहीं पे अच्छे से इंग्लिश भी हिंदी दोनों रहेगा। जो इंग्लिश वाले होंगे यहाँ छापेंगे, जो हिंदी वाले होंगे सेम यहीं छापेंगे, ठीक। स्क्रीन पे आपको दिखेगा वही आपको डिक्ट उतार देना है, टाइमिंग आपकी स्टार्ट रहेगी, सारी चीज़ें अब अलाउ है, आप लोग बेस्ट स्पेस का इस्तेमाल कर सकते हो, अच्छे से समझा चुके हैं, ठीक है।
करंट यानी जो बैक स्पेस होगा करंट वाला सही कर सकते हो तुरंत, स्पेस का इस्तेमाल नहीं किया तुरंत उसको करेक्ट कर सकते हो, अलाउ है। लेकिन अगर गलत लिख दिए गरीब, आपको बता चुके हैं, गलत लिख के आप लोग स्पेस बढ़ा चुके, स्पेस बढ़ाने के बाद आप बैक वापस नहीं आ सकते, बैक वापस आओगे करेक्ट करोगे इसको तो आपको गलत ही माना जाएगा, सही कतई नहीं माना जाएगा। ठीक भैया, अच्छे से आप लोग समझ गए होंगे। एक्यूरेसी आप लोग अच्छे से बनाए रखना, बाकी अच्छे से आपको समझा चुके हैं। वहाँ पर आपको स्क्रीन पर ऐसे सेम दिखेगा, वहाँ पर एक शब्द आपको देंगे, आपको टाइप करना होगा। सेम वही इंग्लिश के लिए लागू होगा नियम, वही हिंदी के लिए लागू होगा। बाकी जो शॉर्ट हैंड वाले होंगे उनको नोटबुक दिया जाएगा, उस पर आपको लिखना होगा। ठीक, अच्छे से क्लियर पता चल गया होगा, कोई भी डाउट अपना नहीं रहेगा, अच्छे से आपको समझा चुके हैं, देख लीजिएगा। सेम स्क्रीन पे ऐसे वहाँ वहाँ पे आपको दिया जाएगा, वही आपको डिट्टो छाप देना है और तेज़ी के साथ करना, अच्छे से करना। पच्चीस पचासी शब्द आपके पचासी परसेंट सही होने चाहिए, पंद्रह परसेंट तक आपकी गलती माफ़ हो जाएगी। ठीक है, यही आपको समझाना था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।